वेरी गुड मॉर्निंग बच्चा पार्टी। बेटा आज हम बात करेंगे किस तरह Division को भी हम बहुत आसान कर सकते हैं। देखिए मैथमेटिक्स का मतलब होता है आपका मेंटल डेवलपमेंट, यानी कि बौद्धिक विकास होना चाहिए, तभी तो मैथ्स पढ़ने का मज़ा होता है। अब देखिए किस तरह से हम इस क्वेश्चन को बहुत आसान कर सकते हैं और आप आसानी से Division दे सकते हैं, राइट। अभी हम बात कर रहे हैं जिनके आ, जो नंबर बेस के नियरेस्ट हो। बेस का मतलब जैसे ten, hundred, thousand, ten thousand है ना, इसके नियरेस्ट हो। उसके बाद जो नंबर बेस के नज़दीक भी नहीं होगा उसका भी Division होगा बेटा, बिल्कुल होगा। बस आप वीडियो को सब्सक्राइब करें, देखें और एंजॉय करें, ठीक है। सारे सब कुछ मिलेगा आपको, बिल्कुल पूरा अकेडमिक आपका six seven eight nine tenth पूरा अकेडमिक के साथ साथ कैलकुलेशन को बिल्कुल आसान कर दूंगा। चलिए देखते शुरू करते हैं। यहाँ क्या लिखा है, नाइन नाइन सेवन। कुछ नहीं करना, इस नंबर को एज it is उतारो, seven eight four two three, clear हो गया। अब नाइन नाइन सेवन से डिवाइड करना है, ये नाइन नाइन सेवन हो गया। बेस ध्यान रखना है, नाइन नाइन सेवन किसके नज़दीक है, मैं बार बार कहता हूँ बेस टेन हंड्रेड थाउजेंड टेन थाउजेंड है, लाख टेन लाख, इसका मतलब ये थाउजेंड के नज़दीक है, ठीक है सर। अब यहाँ है नाइन नाइन सेवन, ठीक है। अब ये आपको नाइन नाइन सेवन जो है, जो कि थाउजेंड के नियरेस्ट है, तो इसका मतलब इसमें कितना ऐड कर दिया जाए कि थाउजेंड बन जाए, यानी कुल मिला के इसे थाउजेंड बनाना है, ठीक है। अगर यहाँ नाइन नाइन सिक्स होता तो यहाँ हम जीरो जीरो फोर लिखते हैं। अब यहाँ ठीक है, ये तीन कम पड़ रहा है, यानी कि आप तीन ऐड कर देंगे थाउजेंड बन जाएगा, तो आपको यहाँ तीन ऐड करना है, तो यहाँ तीन नहीं लिखना है, ध्यान रखना है। आपका लिखना है जीरो जीरो थ्री। क्यों लिखना है ऐसा? क्योंकि कितने डिजिट है इसमें, तीन डिजिट है, तो इसे तीन डिजिट में ही लिखना है। या यहाँ से देख लो कि थाउजेंड में कितनी जीरो है, थाउजेंड में तीन जीरो है, तो यहाँ जीरो तीन डिजिट ही लिखनी है आपको, क्लियर। चलिए इतना काम हो गया, समझ लो आपका आंसर निकल गया, ठीक है। यहाँ ध्यान रखेंगे आप कि जैसे यहाँ पर एक चीज़ और बताएंगे आपको कि ये लाइन है ना वर्टिकल, इसका मतलब क्या है भाई, थाउजेंड के अंदर कितनी जीरो है, तीन जीरो। इसका मतलब ये हुआ कि राइट साइड से वन टू थ्री डिजिट छोड़कर इस तरह वर्टिकल लाइन ड्रॉ कर देंगे। इस वर्टिकल का मतलब है कि इस पोर्शन में आपको रिमाइंडर मिलेगा और इस पोर्शन में आपको क्वोशेंट मिल जाएगा, ठीक है। चलो शुरू करते हैं, क्या प्रोसेस है। पहले तो इसको देखिए, जो बेस होता है उतना बना लिया, जैसे मैंने बेस यहाँ थाउजेंड, तो थाउजेंड बनाना है, तो इसका क्या चाहिए आपको, थ्री चाहिए, तो थ्री नहीं जीरो जीरो थ्री लिखेंगे, करेक्ट। चलो शुरू करते हैं। अब ये फर्स्ट जो डिजिट है वो हमेशा एज it is उतारनी है, ध्यान रखना, पहले डिजिट के साथ कोई खेल नहीं करना, एज it is. अब ऐसे उतारने के बाद यहाँ क्रॉस लगा देंगे। अब इस सेवन को जीरो जीरो थ्री से इंटू करेंगे, तो जैसे ही मल्टीप्लाई करेंगे तो आप ट्वेंटी वन लिखते हैं, ट्वेंटी वन नहीं बेटा जीरो ट्वेंटी वन, क्योंकि हमने क्या कहा तीन डिजिट में है, डिवाइड दे रहे हैं, नाइन नाइन सेवन जो तीन डिजिट का है, डिवाइजर तीन डिजिट का है, तो जो भी मल्टीप्लाई आएगा उसे थ्री डिजिट में लिखना है। जैसे सेवन थ्री ट्वेंटी वन होता है और ये जीरो है वो एज it is लगाया, क्लियर है। बस अब उसको अरेंज कर दो, कितना था जीरो टू वन, तो यहाँ तो आपने क्रॉस लगाना है, यहाँ आ गया जीरो, यहाँ होगा टू, यहाँ हो गया वन, ये आ गया, ठीक है। आपको ये कहाँ से आ गया, बिल्कुल ये भी ऐसे आएगा बेटा, बिल्कुल परेशान मत हो। ये सेवन एज it is था, राइट। अब की बार क्या होगा, एट प्लस जीरो कितना होगा बेटा, एट हो गया। अब ये एट के साथ वही काम कर दो जो पीछे किया था, इस एट को इससे इंटू कर दो, कितना आएगा, जीरो जीरो थ्री को एट से इंटू करेंगे ये आएगा ट्वेंटी फोर। ट्वेंटी फोर नहीं लिखना बेटा, एक्चुअल में एट थ्री या ट्वेंटी फोर, ये जीरो एज इट इज आएगा, जीरो ट्वेंटी फोर आएगा, करेक्ट है। हमने एट से इंटू किया था ना, एट के ऊपर क्रॉस लगा देंगे। अब जीरो ट्वेंटी फोर को अरेंज कर देंगे, जीरो टू फोर, क्लियर बेटा। बस अब इसको ऐड कर दो, थ्री प्लस फोर ये सेवन हो गया, टू टू फोर प्लस फाइव हो गया, फोर प्लस टू सिक्स हो गया, ये हो गया, ठीक है। कितना हो गया इसका मतलब ये सेवेंटी एट, ये आपका क्वेश्चन आ गया, ये क्या आ गया आपका रिमाइंडर हो गया, बिल्कुल आसान, कोई ज़रूरत नहीं कैलकुलेटर की बेटा, बस आपको समझना है। लेकिन सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें ताकि हमें नई नई चीज़ें खोजने के लिए एक पावर मिल जाती है, एनर्जी मिल जाती है, ठीक है बेटा। चलिए शुरू करते हैं नेक्स्ट, नाइन नाइन फाइव, ज़रूरी नहीं है नाइन नाइन फाइव हो, ठीक है, नाइन्टी नाइन, नाइन्टी एट, मतलब जो आपका बेस है उसके नज़दीक होना चाहिए। कुछ क्वेश्चन जो हैं बहुत सारे नंबर जो बेस के नज़दीक नहीं है उनका भी सोल्यूशन देंगे, वो इससे आसान होगा, ठीक है। देखते जाइए बस आप। चलिए शुरू करते हैं। वैसे ही इस नंबर को हमने ऐसे लिखा four three two seven eight nine, कोई प्रॉब्लम? नो प्रॉब्लम। ये वर्टिकल लाइन क्यों आई? क्योंकि ये जो है ये किस नज़ के नज़दीक है? थाउजेंड के नज़दीक है। कितनी जीरो है बेटा? तीन जीरो है। इसका मतलब वन टू थ्री के बाद वर्टिकल लाइन, और यहाँ क्या मिलेगा आपका? रिमाइंडर मिलेगा, यहाँ मिलेगा क्वेश्चन। क्लियर? वही तरीका नाइन नाइन फाइव है, बेस क्या है? थाउजेंड, तो थाउजेंड बनाने के लिए क्या कर दें सर, इसमें फाइव ऐड कर दें, तो फाइव नहीं लिखना है, मैंने बताया जीरो जीरो फाइव लिखना है, इंपॉर्टेंट चीज़, ठीक है, क्योंकि ये तीन डिजिट का नंबर है ना, तो इसको तीन डिजिट में लिखना है, तो जोड़ना तो पाँच है, लेकिन पाँच ना लेकर जीरो जीरो फाइव लिखना है, ये ध्यान रखना है, ठीक है। ये जीरो जीरो फाइव हो गया। अब प्रोसेस वही है बेटा, सेम प्रोसेस, एक ही तरीका है बेटा, लेकिन आपको थोड़ा सा आपको नज़रिया, आपकी आपने जो आदतें पड़ी हुई हैं उन आदतों को थोड़ा चेंज करके देखिए बेटा, एक बार करके तो देखो। इसको इंटू करिए, जीरो जीरो फाइव को इंटू करेंगे सर, आप लिखेंगे सर ट्वेंटी आएगा, ट्वेंटी नहीं बेटा, तीन डिजिट में आना चाहिए, जीरो ट्वेंटी लिख देंगे इसको। तो यहाँ मैंने बताया था कि फोर एज इट इज उतारा, ये क्रॉस लगता है, और जैसे इसको इंटू करते हैं उसको ऊपर क्रॉस कर देंगे। इसका इंटू कितना है? जीरो ट्वेंटी, अरेंज करो जीरो टू जीरो, ये हो गया, ठीक है। ये कैसे आया? बिल्कुल सेम वैसे आएगा। अब क्या हो गया, फोर, ये होगा थ्री, ये होगा टू या फोर, यानी थर्टी फोर हो गया। अब आप क्या करेंगे, थर्टी फोर, अब देखो मैं पूरा थर्टी फोर उठा रहा हूँ, जब थर्टी फोर उठा रहा हूँ पूरा, इसको इस इंटू करूँगा तो इन थर्टी फोर के ऊपर दोनों में क्रॉस आएगा, ये ध्यान रखना। पूरा डिजिट उठा रहा हूँ मैं, थर्टी फोर, थर्टी फोर को फाइव से इंटू करा, कितना है वन सेवेंटी, ये आ गया। इसको ऐड कर देंगे बेटा, ऐड करने से ये आ गया नाइन फाइव नाइन और ये आ गया फोर थ्री फोर, तो इसका क्वेश्चन कितना आ गया बेटा फोर थ्री फोर, और, और इसका रिमाइंडर आ गया नाइन फाइव नाइन। क्लियर है, समझ पा रहे हैं? अगर आपको लग रहा है कि सर थर्टी फोर से इस तरह इंटू करेंगे मल्टीप्लाई, फिर भी थर्टी फोर टू डिजिट का हो गया, मत करो बेटा, सिंगल डिजिट का मल्टीप्लाई कर सकते हो, यस सिंगल डिजिट का करेंगे। देखिए इसको और दूसरा तरीका देखिए, इसी को भी मैंने थोड़ा सा और डिटेल कर दिया है। चलिए नंबर जो लिखा है आपके पास ध्यान देना है, वही सेम नंबर है, सेम क्वेश्चन, वही डिवाइड करना है, ऐसे अरेंज किया, कोई प्रॉब्लम? थाउजेंड के नज़दीक है, कितनी ज़ीरो है? तीन जीरो है इसमें, है ना, तो इसका मतलब वन टू थ्री के बाद वर्टिकल लाइन, यहाँ आएगा क्वेश्चन, सॉरी यहाँ रिमाइंडर, यहाँ क्वेश्चन आएगा। चलिए करते हैं। थर्टी फोर से भी अगर मल्टीप्लाई नहीं करना आता, नो प्रॉब्लम, आप एंजॉय करिए बेटा। चलिए सेम फर्स्ट नंबर को, फर्स्ट डिजिट को एज इट इज ये उतार दिया, ठीक है। अब इसको इसे जैसे इंटू करने जाता हूँ तो इसको यहाँ क्रॉस लगाना है, इसे इंटू करो कितना आ जाएगा? Twenty, not twenty, zero twenty, arrange करो जीरो टू जीरो कर दिया बेटा, क्लियर है। अब आप नहीं चाहते थर्टी फोर को इंटू करना, मत करिए, यहाँ तक हो गया, सेम है। अच्छा आगे क्या करेंगे, थ्री और जीरो को ऐड करो, कितना आया? थ्री लिखो, मत लिखो दोनों को ऐड थर्टी फोर, अभी मत लिखिए आप, रहने दो। थ्री प्लस जीरो कितना आया? थ्री आया, तो थ्री को इंटू करो इससे, वही प्रोसेस सेम, इस थ्री से इंटू करो, कितना आएगा सर? फिफ्टीन, नहीं जीरो फिफ्टीन आएगा, लेकिन जैसे इंटू करने जा रहे हैं उस वाले के ऊपर क्रॉस कर देना है, तो जीरो फिफ्टीन आया, ये जीरो लिख दिया, ये वन लिख दिया, फाइव लिख दिया, समझ में आ गया। अब क्या रह गया आपके पास, ये तो आपका थ्री आ गया, अब इसका जोड़ कितना होगा? फोर हो गया। अब फोर के साथ वही प्रोसेस करो बेटा, फोर को इसे इंटू करो कितना जाएगा? ट्वेंटी, ट्वेंटी नहीं जीरो ट्वेंटी, लेकिन मैंने कहा जिसको इंटू करने जा रहे हो उसके ऊपर क्रॉस लगा देंगे, ये क्रॉस लगा देंगे, जीरो ट्वेंटी अरेंज करो, यहाँ तो क्रॉस आ गया, जीरो टू जीरो आ गया, ये लो ये आ गया, ठीक। अब इनको ऐड कर लो, ये क्या आ गया? नाइन फाइव नाइन, ये कितना आ गया? फोर थ्री फोर, सेम, बिल्कुल सेम, वही देखो क्या था, four three four nine five nine, same, मत करिए बड़े बड़े मल्टीप्लाई, क्लियर समझ में आ रहा है बेटा। चलिए आगे एक एग्जाम्पल और समझते हैं। अब आपके पास आ रहा है नाइन्टी सेवन, नाइन्टी सेवन जो आ रहा है वो किसके नज़दीक है बेटा? हंड्रेड के, इसका मतलब इसका बेस कितना हो गया? हंड्रेड। कितनी जीरो है इसमें? दो जीरो, तो राइट साइड से दो डिजिट के बाद वर्टिकल लाइन, मतलब यहाँ मिलेगा क्या? रिमाइंडर, यहाँ क्या मिलेगा? क्वोशेंट। वही सेम प्रोसेस बेटा। इस एग्जाम्पल क्यों लिया है मैंने, इसके पीछे भी एक राज है। देखिए तर प्रोसेस वही है, मैं आपको बता रहा हूँ। चलिए शुरू करते हैं। हमने बेस हंड्रेड लिया है क्योंकि नाइन्टी सेवन जो हंड्रेड के नज़दीक है, तो कितना ऐड कर देंगे? तो हंड्रेड बन जाएगा सर, थ्री ऐड कर देंगे। तो मैंने जीरो थ्री लिखा है, जैसे वहाँ क्या था, वहाँ पे जो आपका डिवाइजर था तीन डिजिट का था, इसलिए जीरो जीरो लगाया। यहाँ डिवाइजर आपके पास दो डिजिट का है, तो थ्री नहीं जीरो थ्री लिखना है। क्लियर है? प्रोसेस वही है। क्या करेंगे, फर्स्ट डिजिट को एज इट इज़ ये हो गया, इसको जैसे इंटू करने जाएंगे कितना आएगा सर? फिफ्टीन, फिफ्टीन आएगा। कितना डिजिट का है? दो डिजिट का। यहाँ भी कितने डिजिट का है? दो का, तो जीरो लगाना जरूरत नहीं है, फिफ्टीन आएगा। लेकिन ऊपर क्या लगाएंगे? क्रॉस। मैंने बताया था कि यहाँ क्रॉस लगा देंगे, जिससे मल्टीप्लाई करने जाते हैं ऊपर क्रॉस लगा देंगे। थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, दो डिजिट का आ गया, ठीक है, और दो डिजिट का ही नंबर है, तो जीरो की जरूरत नहीं है। अरेंज करो इसको, क्रॉस के बाद वन और फाइव हो गया। क्लियर यहाँ तक? ये हो गया, समझ में आ गया बेटा। अब आगे चलो, इसमें कितना आ जाएगा? फाइव और वन कितना आ जाएगा? ये फोर, फोर प्लस वन कितना होगा? फाइव, ठीक है। अब आप यहाँ मैंने फाइव लिख दिया, मत, अगर यहाँ क्या बन रहा है पूरा फिफ्टी नाइन बन रहा है, मत ध्यान दो फिफ्टी नाइन पे बेटा, तो फिफ्टी नाइन थ्री जा करोगे आपको शायद इसमें दिक्कत आएगी, मत करो ना। फोर प्लस वन फाइव, बस इतना फाइव, आगे मत ऐड करो। अब वही काम करना है, इस फाइव को इसे इंटू करो, कितना आया? फिफ्टीन, फिफ्टीन आ गया। दो डिजिट का नंबर था, दो डिजिट में आ गया, जीरो जीरो तो नहीं है, फिफ्टीन आ गया। मैंने बताया था जिससे इंटू करने जा रहे हो उसके ऊपर क्रॉस लगाएंगे। अब फिफ्टीन लिखना है, ये वन आ गया, यहाँ फाइव आ जाएगा।
ये काम हो गया, खत्म। आगे चलो, फाइव प्लस थ्री एट, अब करो इसको, five plus three eight plus one कितना हो जाएगा, नाइन हो गया। अब नाइन से इंटू करने जा रहे हो, इसके ऊपर क्रॉस लगाया, नाइन को इंटू करो, नाइन थ्री ट्वेंटी सेवन, दो डिजिट का आ रहा है, दो डिजिट से डिवाइजर था हमारा, यहाँ ट्वेंटी सेवन लिख दिया। क्लियर बेटा, करिए। अब इसके बाद क्या करेंगे, इसको ऐड करेंगे, ऐड करेंगे कितना आ जाएगा, यहाँ ऐड करेंगे जाएगा फाइव फाइव नाइन, यहाँ ऐड करेंगे तो आ जाएगा वन फाइव नाइन, ये वन फाइव नाइन। अब क्यों एग्जाम्पल दिया है मैंने, देखिए वन फाइव नाइन आ गया। अब हमारे पास डिवाइजर कितना है सर, नाइन्टी सेवन, तो क्या रिमाइंडर वन फाइव नाइन आ सकता है? बिल्कुल नहीं आ सकता, क्योंकि रिमाइंडर हमें पता है डिवाइड देते जाएं, जब तक डिवाइड देते जाते हैं जब तक रिमाइंडर छोटा नहीं आ जाता। अगर 97 से डिवाइड देते हैं तो रिमाइंडर तो छोटा आना चाहिए 97 से। यहाँ क्या निकाल दिया सर आपने 159, ये तो बड़ा रिमाइंडर है। इट मीन्स इस प्रोसेस को आगे करो सेम, क्यों टेंशन ले रहे हो बेटा। देखो 159 आ गया, ठीक है, समझ में आ रहा है। अब वही आपने क्या करा था, हंड्रेड का बेस चल रहा है अपने पास, तो दो डिजिट के बाद ऐसे वर्टिकल लाइन कर दिया, सेम वैसे ही फर्स्ट डिजिट को एज इट इज उतार लिया, ये वन हो गया, वही वन को इससे इंटू करो, सेम वही थ्री से, तो इसके ऊपर क्रॉस लगा देंगे, समझ आ गया, क्रॉस, इसको इंटू करेंगे कितना आएगा, वन को इंटू करेंगे थ्री आएगा, थ्री नहीं लिखना क्योंकि टू डिजिट का डिवाइजर है, जीरो थ्री, ये जीरो थ्री लिख दिया। अब बस काम खत्म हो गया। इसको ऐड करो, कितना है सिक्सटी टू, ये कितना आया वन आया, इसका मतलब ये क्या हो गया आपका रिमाइंडर, ये क्या हो गया आपका क्वोशेंट, और ये भी क्या था क्वोशेंट। इस क्वोशेंट को और इस क्वोशेंट को ऐड कर लो, फाइव फाइव नाइन प्लस वन कितना हो गया, five five nine plus one five six zero, ये क्वोशेंट हो गया बेटा, ये रिमाइंडर हो गया। इसको आप इस तरह से लिख भी सकते हो, क्वोशेंट लिखते हैं ना, quotient and remainder by divisor, ये आपका आंसर हो गया। क्लियर है, ठीक है बेटा, समझ में आया। अब आगे बताएंगे हम, अगले वीडियो में बात करेंगे कि कोई नंबर ऐसा हो जो हंड्रेड के आसपास ना हो तो डिवाइड करना है, ये बाद में डिस्कस करेंगे। जैसे सेवेंटी टू है, इसका डिवाइड करना है तो सेवेंटी टू का डिवाइड नहीं करना, सिर्फ सेवन का ही डिवाइड करना है, बताएंगे आगे। ओके, तब तक के लिए बाय बाय। बहुत आसान मेथड आने वाले हैं, मैथ्स बिल्कुल आसान होने वाला है, बस आप समझते जाइए, वीडियो को देखते जाइए। ओके।